स्टूरेंट्स वेलकम आपका स्किल्स होगे के लर्निंग प्लैटफॉर्म पे जियां दोस्तों तो आज हम करने वाले हैं फास्ट एंशॉट मैथेमेटिक्स कैलकुलेशन ट्रिक का थर्ड वीडियो और आज मैं आपको बताने वाला हूं कैलकुलेशन के एक ऐसी ट्रिक जिस सिक्स और फिर हमारा नंबर आता यह लेकिर आज हम इस मैथल को बिल्कुल खतम करने वाले हैं जी हाँ और आज हम एक नई ट्रिक का इस्तेमाल करने वाले हैं तो आप जानना चाहेंगे क्या है वो ट्रिक चलिए पहले तो मैं कुछ कोशन से स्ट्रिक के थ्रू सॉल्व करक अगर आपको लगता है कि अगर आपको लगता है कि अंसर गलत है ताब अपना चैलकुलेटर यूज़ कर लिजिए चलिए मैं एक और कोशन लेता हूं मेरे पास एक है 22 इंटू 22 ठीक है 22 इंटू 22 मैंने यहां पर सीधा सिंपली एक लाइन कीची और मैंने इसका आंसर दिदिया इट इस 484 ठीक है दोस्तों देखिए आ रहा है आंसर आप अपने कैलकुलेटर से मैच कर लिजए अगर आपक इस चलिए अब स्टार्ट करते हैं कि इस ट्रिक को किया कैसे जाता है और अब हम इसको करेंगे बिल्कुल इतमिनान के साथ समस्दारी के साथ और शांति से कि ये आंसर कैसे निकाले आते हैं पहले मैं आपको बता दूँ इस मैथट का नाम है stick mathematics इसको basically stick multiplication कहा जाता है मैं आपको बता दूँ ये चाइनीज रूल है जिसे Chinese stick multiplication के नाम से भी जाना आता है हम लोग यहाँ पे जिस तरह किसे number का use करते है वैसे ही इस rule का इस्तिमाल किया था stick के थुरू मैंने यहाँ पे line बनाई है but actually हम use करते है sticks का तो चलिए कुछ examples के थुरू समझते है कि हमने इस question को कैसे किया तो देखते है student करना क्या होता है माल लीजे के मेरे पास एक question है 12 into 23 हमें इसका multiplication करना है तो देखो आपको करना क्या है आपको सबसे पहले यहाँ पे हमारे पार number दे रखा है 1 and 2, 2 and 3 आपको यह number है आप इसे line के रूप में convert करो कैसे 1 है तो पहले आप यहाँ पे एक line ड्रॉप कर लो ठीक है फिर यहाँ 2 है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा gap देके दो line ड्रॉप कर लो समझा है क्या क्या हम इने 1 था तो 1, यहाँ 2 था तो 2 मतलब कि क्या है कि जो number था number को हमने lines में convert कर दिए अब आते हैं इस पे यह क्या है 2 into 3 तो 2 into 3 है तो 2 into 3 के लिए हम क्या करेंगे पहले 2 है तो नीचे से start करेंगे यहाँ पे आप एक और दो दो line ड्रॉप कर लो फिर space देखे 3 है तो यहाँ पे आप एक दो और तीन line ड्रॉप कर लो बस इतना करना है आपको समझा है मैंने क्या किया black line से मैंने 12 को denote किया है red line से मैंने 23 को denote किया है ठीक है अब देखो करना है किया इसका answer कैसे निकलेगा answer निकालने के लिए हम simply क्या करेंगे हमारे पास हम इसको अलग-अलग इस्षों में divide करेंगे एक हिस्सा हमारा यह होगा right एक हिस्सा हमारा यह होगा ठीक है और एक हिस्सा हमारा यह होगा अब आप कहेंगे यह क्या है तो देखिए पहले इस वाले हिस्से में देखिए कितनी जगाओं पर line इस दूसरे को cross कर रही है यह है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यह जो आया आपका यह आया है last digit, जी हाँ दोस्तों, तीन digit या चार digit जो भी है यह आएगा last digit, तो यह आया हमारा 6, this is the last digit, अब आते हैं center में, center वाले में आपको क्या करना, यहाँ पर देखें कितने के बार काट रही है, 1, 2, 3, 4, sorry, 4, 5, 6, and 7, कितने होगे 7, तो यह आग का 276, आप calculator के save multiply करके देख सकते हैं, आपका answer बिल्कुल यह ही आएगा, चलिए, एक और example के तुरुष को समझते हैं, ताकि आपको easily समझाए, मेरा main motive है कि आपको completely यह method समझाए, तो चलिए इस बार मैं लेता हूँ, 43 into 12, जी हाँ, 43 into 12, तो same आपको क्या करना है, पहले 4 है तो यहाँ पर एक, दो, तीन, चार लाइन आप ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है, फिर क्या है, इसका 3 है, तो मैंने आपे space देके, एक, दो, और तीन लाइने ड्रॉ कर लीए, ठीक है, आपको क्या करना है, मैं दूसरा color ले लेता हूँ, 12 के लिए, पहले है एक लाइन, तो एक ह आपका ये बनेगा, ठीक है, और एक पार्ट आपका ये होगा, डन, तो पहले ये वाला count करते हैं, कितना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो यह आपका आगया, छे, ओके, अब यहाँ आते हैं, यहाँ यहाँ आया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, तो इस पे ग्यारा है, तो कि आप ग्यारा लिखेंगे, नहीं, हमेशा ध्यान रखना, जब भी दस से उपर संख्या आजाए, तो आपको पहली डिजिट तो लिखनी है, एक, लेकिन जो दूसरा डिजिट बचा, यानि ग्यारा था ना, तो ग्यारा का ए आपको बता रहा हूँ, चाइनीज स्टेक मल्टिप्लिकेशन, चलिए, एक और एक्जामपल के थूर इसको समझते हैं, एक और एक्जामपल लेते हैं, माल लिजे मेरे पास पूस्चन है, 24 इंटू 13, तो सिंपली आप क्या करेंगे, पहले आपके पास 2 है, तो 2 है, तो 3 लाइने यूज़ करें, दोस्तों, अब आपको देखना है, यहाँ पे कहा कहा पे कितने कितने डॉट्स आ रहे हैं, मतलब लाइने कट रहे हैं, तो पहला आपका ये वाला पाट रहेगा, दूसरा मैंने कहा आपसे ये वाला पाट रहेगा, और तीसरा आपका ये वाला प लेना है जो एक बच्चा उसको यहां पे carry देते हैं आप देखें यहां कितने हैं एक, दो, तीन, चार, पंच, छे, सात, आठ, नौ, दस दस और एक ग्यारा सेम वही करेंगे 11 है तो यहां वन आ गया और जो बच्चा वह यहां पे carry आ गया तो बच्चा किया से एक, दो यह त तो यह आगया 312, अब multiply करके देख सकते हैं, 24 को 13 से answer आएगा आपका 312, यहां दोस्तो था ना easy, यह था बिलकुल fantastic और simple और थोड़ा different trick जो maths की है, जो शाहिदी आपने कहीं देखी होगी, तो please इसकी practice कीजिए, इसे समझिए और solve कीजिए, और मैं आपको बता दूँ, इस rule स इस trick के through, शिरिफ आप two-digit number ही नहीं, बड़ी से बड़ी three-digit numbers बगएर भी solve कर सकते हैं, तो मैं अभी आपको एक example और देता हूँ, कि अगर आपके पास three-digit number हो, तो उसे कैसे solve करेंगे, उससे पहले मैं whiteboard को rub कर लेता हूँ, चले दोस्तों, अब हम करते हैं कि अगर हमा हमारे पास है 123, तो जैसे हमारे पहले दो डिजिट थे और दो डिजिट के लिए हम lines बना देते हैं, अला गला, सेम यहाँ पर भी वही करना है, कैसे 123 है, तो सबसे पहले मैंने क्या कि यहाँ पर एक line draw करी, ठीक है, मैं दूबारा से draw कर दता हूँ, चलो, easy रहे, तो यह हमन मैंने कितना line draw किया, तीन line draw किया, समझा है, यहाँ कि मैंने पहले 1 लिया, सबसे पहले मैंने 1 लिया, फिर 2 लिया, फिर 3 लिया, अब यहाँ कितना 1, 2, 2, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले इसको मैं अलग color से denote करते तो, ताकि आपको easily समझा है, एक line draw किया मैंने, फिर आपने यहां पर एक, दो लाइन डॉफ किया दन समझा गया गया है, ब्लैक वाला डिनोट कर रहा है, वन टू तु को, अब देखो यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको चेंजिंग कैसे करनी है, यहां पर आप काउंट करोगे, एक ये वाला पार्ट, number one, number two, ये वाला पार्ट, number two, ठीक है, then number three, number three में आप लेंगे, ये वाला पार्ट, ये होगा आपका number three, ठीक है, number four, number four पे आप लेंगे, ये वाला पार्ट, ये होगा आपका number four, and फिर number five, जो आपका बचा, वो number five हो जाएगा हमारे पास, यह वाला पार्ट समझाए कैसे करना है चलिए मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आप इसे solve करेंगे डन अभी जब solve करेंगे तो समझ जाएंगे तो चलिए सबसे पहले यहां पर आते हैं यहां पर देखो इस वाले चार ओके पांच छे साथ आठ नौ दस तो मैंने दीखिया वहला था जब भी टैन यह तैन्स जाए तो हम क्या करेंगे इसका जीरो लिख लेंगे और कैरी वन को आगे करेंगे अब यहां आते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और एक यह नहीं कैरी नौर एक दस 10 का आजाएगा 0, बज गया 1, 1 को लगा दिया आगे, ठीक है, then यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 4 और 1, क्या रही है न, 5, तो यहाँ आगे हमारे पर 5, then आगे, यहाँ पे कितना है, 1, तो यहाँ आगे 1, what is the final answer, 15006, है न, easy, शलिए, एक और example के साथ इसको समझते हैं, ताकि आपको आसान समझा है, तो इस बार हम नंबर लेते हैं, 2, 1, 4, multiply 1, 3, 4, तो सेम, क्या करना था, lines, तो पहले मैंने line ले लिए यहाँ पे, 1, और यह 2 line, ठीक है, then फिर कितनी line चाहिए, 1, तो फिर मैंने यहाँ बिना लिए 1, फिर कितनी चाहिए, 4 line है, तो 4 के लिए मैंने यहाँ बिना ल पहले कितनी line बनेगी, पहले बनेगी 1 line, तो यहाँ पे मैंने बनाई 1 line, then फिर 3 line, तो यहाँ पे मैंने बनाई 1, 2, 3 line, फिर कितनी चाहिए, 4, तो 4 line है यहाँ बना लिए, 1, 2, 3, और यह 4 line, I hope कि आपको समझा रहा होगा, ठीक है, आप क्या बोला था मैंने, इसको अलग- पार्ट, यहाँ से लेके, यह हो गया पूरा second part, ठीक है, फिर 3rd part हमारा हो जाएगा, यह center का, this is our third part, ठीक है, then फिर 4th part, 4th part हमारा हो जाएगा, यह वाला part, यह हो गया 4th part, and then again 5th part, यह हो गया, ठीक है, तो चलिए, एक एक पार्ट का number लेते हैं, पहले यहाँ देखने कित जादा हो रहा है, तो 10 से जादा हो रहा है, तो 6 यहाँ लिखेंगे, और इसका 1 आगे एक भेज देए, राइट, अब यहाँ पर आते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तो बारा, और चार, शोला, और एक, सतरा, यहाँ कैरी, सतरा हो गया, तो सतरा का 7, अब एक बच गया, तो इसको आगे लिए, अब नहाँ पर आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, ठीक है, पंदरा, और एक, यह कैरी था, कितना हो गया, 16, त अब दुबारा से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ठीक है, और यह साथ, तो साथ और एक, आठ, और यह एक, और यह दो, इस वाले पे, एक और एक, दो, तो यह आगया, 2, so what is the answer, 28676, आप देख सकते है, 5 डिजिट का नंबर आया है, तो इस स्टिक मेथट से, अब कर सकते हैं, thank you for watching, skills okay.